आज मैं एक ऐसे पौधे के बारे में आपको बताऊंगी जिससे आपका सफेद बाल एक भी नहीं रहेगा और आपके जो सफेद बाल हैं वो भी धीरे धीरे काले हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों, आज की दुनिया में हर एक आदमी इस बात से परेशान है कि कम उम्र में ही उनके बाल सफ़ेद होने लगते हैं और झड़ने लगते हैं। वो बहुत सारी दवाइयों में पैसे भी खर्चे करते हैं, लेकिन उनका बाल सफ़ेद होना बंद नहीं होता और दिन पर दिन झड़ते ही जाते हैं। तो आयुर्वेद में इसका सबसे अच्छा उपाय है। हमारी नर्सरी से बहुत से लोग ये पौधे खरीद कर लेकर जाते हैं और अपने बालों में इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारी बातें आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने बालों को कैसे सफ़ेद होने से बचा सकते हैं और आपके बाल झड़ेंगे भी नहीं। इसका 100% का गारंटी है। आप बस एक बार इसको यूज़ करके देखिए। तो चलिए जानते हैं। ये माउस रोज का पौधा है। ये नर्सरी में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। ये कहीं भी गांव में चाहे शहर में आसानी से मिल जाता है। शहर में आप लोगों को नर्सरी में आसानी से मिल जाएगा। गांव में भी ये पौधा ढूंढने से आपको मिल जाएगा। इस पौधे को लगाने से दोस्तों बहुत ही फ़ायदा रहता है। आजकल सभी लोग अपने बालों से बहुत ही परेशान हो चुके हैं, क्योंकि आजकल बच्चे से लेकर बड़े तक का बाल बहुत ही जल्दी सफ़ेद हो जाता है। बहुत से लोगों का बाल झड़ने भी लगता है और टूटने लगता है। सारे लोग इसी बात से परेशान रहते हैं कि हम अपने बालों को झड़ने से कैसे रोकें और हमारा बाल जो सफ़ेद हो रहा है वो कैसे रुक जाए और हमारा बाल काला के काला रहे। तो उसके लिए मैं एक आयुर्वेदिक दवाई बताऊंगी जो आप सभी लोग अपने घर में आसानी से बना भी सकते हैं और उससे बहुत सारे पौधे बना भी सकते हैं, जिससे आपको उस पौधे के पत्ते की कमी ना हो और बहुत सारा उससे दवाई बनाकर अपने बालों में लगा सकते हो। तो दोस्तों, ये पौधा बालों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो चलिए बताती हूँ कि इस पौधे को आपको कैसे यूज़ करना है और कैसे लगाना है और किन बातों का ध्यान देना है। एक पौधे से बहुत सारा पौधा कैसे बनाएंगे, बस वीडियो को आप शुरू से आखिरी तक देखेंगे कि इस पौधे का हम बहुत सारे पौधे कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों, ये पौधा है आपका ये पौधा नर्सरी से आप ले लेंगे या फिर गांव में भी मिल जाएगा। तो पहले इस पौधे को मैं लगाने का बता देती हूँ और इसका बहुत सा पौधा कैसे बनाते हैं वो बता दूँगी। फिर उसके बाद मैं इसको कैसे बालों में यूज़ करते हैं ये भी बताऊँगी। और आपके बाल 12 घंटे के अंदर असर दिखना शुरू हो जाएगा और झड़ना बंद हो जाएगा और बहुत ही जल्दी आपके सफ़ेद बाल भी काले बालों में बदल जाएंगे। तो पहले दोस्तों इसको लगाने को सीखते हैं कि इस पौधे को कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको एक गमला ले लेना है और ये मिट्टी ले लेना है और मिट्टी में भूसा, गोबर खाद ये सारा मिला होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों ये वर्मी कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट आपको लगाते समय यूज़ करना है। और ये साफ पाउडर है, इसका जब ज़्यादा पौधा बनाएंगे तो ये काम आएगा। तो दोस्तों देखिए, पहले हम लोग इस पौधे को लगा लेते हैं। ये देखिए, इस पौधे को अच्छे से आप आधा मिट्टी गमले में डाल लेंगे और डालने के बाद इस पौधे को पहले लगाएंगे। और इसका लगाते समय नीचे का मिट्टी थोड़ा सा दोस्तों निकाल देना है और निकालने के बाद इसको लगाएंगे, तब ये पौधा बहुत ही जल्दी बढ़ेगा और घना हो जाएगा। तभी तो दोस्तों हम इस पौधे का यूज़ कर पाएंगे। अगर ये पौधा बढ़ेगा नहीं, घना नहीं होगा, तो हम इस पत्ते को कैसे यूज़ कर पाएंगे। जब पौधा ही दो डंगाल का रहेगा तो आप इसको अपने बालों में कैसे यूज़ करोगे। तो सबसे पहले हमें पौधे की ग्रोथ को करना है, पौधे को बढ़ाना है। जब पौधा बढ़ेगा, घना हो जाएगा, तब इसका हम बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और रोज़ रोज़ अपने बालों में लगा सकते हैं। तो इसको लगाने को भी बताऊंगी, तो वीडियो में बने रहिए। तो ये देखिए, लगाने के बाद ये जो वर्मी कंपोस्ट है इसको चारों तरफ आपको डाल देना है। डालने के बाद इसमें हम पानी का स्प्रे कर देंगे। इसी तरह पानी डाल देना है आपको। ये देखिए। और दोस्तों इसका ज़्यादा पौधा बनाने को भी बता रही हूँ। तो ये आपका कटिंग से भी अच्छे से लग जाता है। तो इसको आप गमले में मिट्टी डाल लेंगे, इसी तरह पूरा मिट्टी भर लेना है आपको, क्योंकि इसका बहुत सारा पौधा आपको बनाना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से इसका यूज़ करोगे। तो ये जो पौधा लगाए हैं दोस्तों, तो इसको हमें ऊपर ऊपर से काट लेना है। ये देखिए, ये हमने कटिंग करने से एक फ़ायदा है कि ये पौधा आपका पूरा ऐसे घना हो जाएगा। और जो ये हमने आपको काटा है इसको दोस्तों हमें फिर दूसरे में ऐसे लगा देना है। ये देखिए, ये आपको ऐसे कर देना है, कटिंग कर लेना है। और दोस्तों ये साफ पाउडर है, इसे पानी में घोल लेंगे। घोलने के बाद इसको सभी जड़ को आपको इसमें डाल देना है। ये देखिए, ये पहले से मैंने घोल के रखा है नीले कलर का, तो इसमें आपको सब में जड़ में थोड़ा थोड़ा डाल देना है। ये देखिए, सबके जड़ में अच्छे से डाल देंगे, उससे क्या है, इसमें जड़ अच्छे से आ जाएगा। इसको अच्छे से इसके जड़ में दवाई का स्प्रे कर लेना है ताकि इसका जड़ अच्छे से आ जाएगा। अब इसमें का आपको 2 डंगाल 3 डंगाल ऐसे लेके अलग अलग ऐसे डोब देना है। ये देखिए, इसमें दोस्तों आपका एक हफ्ते में अच्छे से जड़ आ जाएगा। जड़ आएगा तो इसे आपको अलग अलग गमले में लगा देना है। तो आपको एक ही पौधे से बहुत सारा पौधा बनाना है दोस्तों, क्योंकि इसका हमें यूज़ करना है। जब पौधा ज़्यादा घना होगा तो हम उसे अच्छे से यूज़ कर सकेंगे और हमें कमी नहीं होगा। तो इसी तरह दोस्तों आपको लगा देना है। ये देखिए, ये आप एक हफ्ते के अंदर देखेंगे इसमें सब में जड़ आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसे निकाल के अलग अलग पॉट में आपको लगा देना है। और लगाने के बाद आपको उसका कटिंग करते रहेंगे और ऐसे ही आपको घना करते रहेंगे। तो ये हमारा पौधा दोस्तों घना हो गया, अच्छा हो गया। इसके बाद दोस्तों हम लोगों को इसमें पानी डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों ये हमने पौधा भी लगा दिया, घना भी कर लिया है। ये देखिए, मैंने गमले में पौधा बहुत सारा घना करके रखा है। उसके बाद दोस्तों ये आंवले का पौधा है। ये देखिए, ये आंवले का पौधा है। ये भी आपको मिल ही जाएगा, गांव में बहुत से पेड़ रहते हैं आंवले के और शहर में भी नर्सरी में मिल जाएगा। तो ये दोस्तों जो आंवले का ये पत्ता है, ये देखिए, ये आंवले का पत्ता ले लेंगे और इसको पीस के 2 चम्मच इसका रस निकालेंगे और इसका भी दोस्तों ऊपर से कटिंग करके जो लेंगे, रोज़ थोड़ा सा कटिंग करेंगे और उसको अच्छे से पीस के 2 चम्मच इसका रस, 2 चम्मच इसका रस, उसे आधा लीटर पानी में अच्छे से उबालेंगे। उबालते उबालते दोस्तों जब वो थोड़ा सा हो जाएगा तो उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और अपने बालों को अच्छे से उसको मसाज करेंगे, अच्छे से बीच बीच में अच्छे से उसको लगाएंगे। और लगाने के बाद आधा घंटा आपको छोड़ देना है। छोड़ने के बाद उसको फिर आपको शाम को धोएंगे बाल को। दोस्तों हफ्ते में आप 2 बार यूज़ कीजिए अपने बालों पर, आपका एक भी बाल सफ़ेद नहीं होगा और ना ही आपका बाल झड़ेगा और आपके नए बाल भी उगेंगे। तो इसी तरह आप इसको यूज़ करते रहिएगा दोस्तों, बालों को बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि मैं जब भी नया वीडियो बनाऊं और सबसे पहले आपके पास आए। मैं इसी तरह बहुत से आयुर्वेदिक पौधे के बारे में आपको जानकारी देती रहूँगी। बस मेरे वीडियो में आप बने रहिए और आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आप सभी को नमस्कार।